बच्चो तो हम इंग्लिश में चाप्टा फोल पढ़ रहे थे और हमारी उसकी रेडिंग फिनिश हो चुकी थी मैंने आपको कोशन आंसर्स भी करने के लिए दे दे थे थे अब देखे क्या है working with language ठीक है देखते हैं फर्स्ट कोशन देखे इसका क्या है read the following conversation मतलब यहां पर conversation हुई है मतलब दो लोगों के बीच में बात हुई है उसे आपको पढ़ना है किस किस के बीच में बात हुई है रवी और लिदू के बीच में देखे रवी पूसता है what are you doing क किस से पूछता है मुझे दू से what are you doing क्या है इसका मतलब तुम क्या कर रहे हो what means क्या तो तुम क्या कर रही हो मुझे दू से पूछा एला तो तुम क्या कर रहे हूं मुझे दू ने बोला I am reading a book मतलब उसने question किया और उसने question का answer दिया I am reading a book मैं एक किताब पढ़ रही है त से मैंने आपसे पूछा what is your name तो आपने reply दिया my name is dash जो भी आपका नेम है ठीक है मैंने आपसे पूछा what are you doing आप क्या कर रहे है तो आपने reply दिया I am reading a book I am playing I am eating whatever you are doing अब वो reply कर देंगे ठीक है फिर रवी ने बूला क्या बोला रवी ने who wrote it इस book को किस ने लिखी है वो बुक पढ़ रही दिना तो इस book को किस ने लिखी है वीदू ने answer दिया रस्किन बॉन किस ने लिखी है रस्किन बॉन में लिखी है रवी ने बोला where did you find it तुमें ये कहां मिली और लब तुने ये बुग कहां पाई कहां मिली तुमें where means क्या होता है कहां तो मिलुदू ने reply दिया in the library मुझे कहां मिली ये लैप लेए ठीक है तो इस तरीके से अभी के बीच में चल एक और कि लिए क्या है notus that what who where are question pass अब आपने देखा उसने question पूछना तो question पूछने के लिए उसने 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 वह शब्दा का इस्तमाल किया जैसे क्या कश्तेमाल किया what who where तो यह सब क्या है question words क्या words जिसमें हमने किसी से सवाल पूछना है मैं किसी से question पूछना है तो उसके लिए हम words का इस्तमाल करते हैं तो वो words के अगला आते हैं question words जैसे what, who, where और बहुत सारे question words होते हैं जैसे देखे कौन-कौन से question words होते हैं when, why, where, which, how, how many, whose तो बहुत सारे ऐसे question words होते हैं जिने हम question पूछने के लिए इस्तमाल करते हैं तो आज हम वही देखींगे कि आपको यहां पर मैं सिखाओंगी कुछ question words को इस्तमाल करना कि हम पूछना के किस situation में इस्तमाल करता है जब मुझे पूछना है किसी से कुछ पूरा है equation word है तो हम क्यों का इस्तिमाल हम कप करते हैं Why is used to know the reason जब हमें किसी बात का कारण जानना होता है तो कारण जानने के लिए हम किसका इस्तिमाल करते हैं y का w h y जैसे मैंने वोला Why are you not going। तुम क्यों नहीं जा रहे हो तो मैंने पूछा उसे reason पूछा ना जाने का क्या पूछा कारण पूछा कि तुम क्यों नहीं जा रहे हो इसका मैंने क्या पूछा उससे कारण तो कारण पूछने के लिए reason पूछने के लिए मैंने कौन से question वर्ड़ का इस्तमाल किया y ओके अब वो answer आपको कुछ भी दे सकता है that I am not going because I have fever मैं नहीं जा रहा हूं क्योंकि मुझे fever है तो इस तरीके के y का इस्तमाल हम reason पूछने के लिए करते हैं आगे देखिए next है which which का इस्तमाल हम किस लिए करते हैं पहले बताईए which का मतलब क्या होता है कौन सा मैंने बोला which book कौन सी book which pencil कौन सी pencil which story कौन सी story अब देखिए which का इस्तमाल हम करते है which is used to to know about a particular thing among many जैसे आपके सामने कई सारी book है रखी हुई है और मैंने कहा कि मैंने एक book पड़ी है तो आप मुसे पूछेंगे ना कि कौन सी पड़ी है तो कई सारी book मैसे जब हम कई सारी चीज़ों मैसे जब हम कोई particular चीज़ के बारे में पूछते हैं तो उसके लिए हम विच का इस्तिमाल करते हैं तो आप मुसे पूछेंगे कि विच बुक कौन सी बुक ना बहुत सारी बुक रखी हुँ है उसमें से एक particular अगर थिंग के बारे में अगर बात करना चाहरे हैं तो हम कौन से कुशन वड़कर इस्तमाल करेंगे विच पूछेंगे क्या कौन से कुशन वड़कर यूज करके विच विच मींस कौन सा आगे नेक्स्ट है How many How many means क्या होता है बच्चो कितना तो हाउ मैनि का इस्तेमाल हम कब करते हैं जब हमें किसी चीज की quantity चाननी होती है जैसरे मेन पूछा How many Toffees अब Toffees को काउंट कर सकते हूं इसलिए मां How many का यूज करूइ ठीक है कॉफी को हम count कर सकते हैं तो जब हम किसी चीज की quantity जानना चाहते हैं तो what we use, we use how many to ask पूछने के लिए हम कौन से question रगा इस्तिमाल करेंगे how many, which means कितना, okay next, how, how means कैसे, how means क्या होता है, कैसे अब कैसे का use हम कब करते है, how is used to show the manner of action मतलब जो भी हम काम कर रहे हैं, काम करने की तरीके को show करने के लिए हम किसका इस्तिमाल करते हैं, how का, question word का इस्तिमाल करते हैं, how h o w, ठीक है, जैसे मैंने पूछा, how are you, तुम कैसे हो, तो हम पूछ रहें ना, कि तुमारी स्तिति कैसी है तुम कैसे हो है ना how have you done this तुमने यह कैसे किया काम करने का तरीका पूछ रहे है कि तुमने यह कैसे किया how have you done this और question mark next where, where means कहा, जब हम किसी जगे के बारे में पूछते हैं, जैसे मैंने आपसे पूछा where are you going, तुम कहा जा रहे हूं तो मैं आपसे जगे के बारे में पूछ रही हूं ना तो जगे के बारे में पूछने के लिए है हम कौन से कोशन वड़का यूज करते हैं बच्चो where, which means कहा next, when when means क्या होता है बच्चो कब, मतलब जब मुझे किसी से समय के बारे में पूछना है जब मैंने पूछा आप कब जाओगे तो मैंने समय के बारे में पूछना है कितने बज़े जाओगे, कब जाओगे तो जब हम समय के बारे में पूछते हैं तो हम किसका यूज करते हैं when का what we use, we use when next what what means क्या तो जब हम किसी चीज के बारे में पूछते हैं, तो हम what का इस्तिमाल करते हैं, जैसे मैंने पूछा, what are you doing, तुम क्या कर रहे हो, तो आपने reply दिया, I am reading a book, मैं किताब पढ़ रहा हूँ, तो what का use हम, किसी भी चीज के बारे में पूछने के लिए करते हैं, तो what means क्या होता है बच्छों, क्या, next who, who means कौन, तो जब हम किसी person के बारे में पूछने, मैंने पूछा, who are you, तुम कौन हूँ, तो मैं उस इंसान के बारे में, या उस person के बारे में पूछना हैं, तो जब मुझे किसी person के बारे में पूछना हैं, तो उसके लिए हम who का इस्त किस सिचेशन में हम इनका इस्तमाल करते हैं आपको अच्छे से समझना है वीडियो को ध्यान से देखनी है ठीक है चलिए अब हम अपनी एक्सरसाइस पर वापस आते हैं देखिए आपको यह एक्सरसाइस में पैरग्राफ पढ़ना है और जो वर्स थोड़े एक टैलिक लिखे हुए मतलब थोड़े टेड़े लिखे हुए हैं उन वर्ट स्कूपर आपको क्योशन बनानी है देखिए जैसे मैं आपको बता देती हूं कौन-कौन से हैं ताकि आप कन्फ्यूज ना हो जैसे फॉस्ट अनिले जिन स्कूल इसका आपको क्योशन फ्रेम करन तो अगर मैं कोशन बनाओं कि तुम क्या कर रहे हों तो इसका आंसर क्या आया मैं एक किताब पढ़ रहा है हना अप इंगलिष में ना सोचके, पहले हिंदी. में सोच ही तादि फिर उसकी од telescope बना लेगे. तो मैं क्या कर रहा हू किसी और ने पूछा तुम क्या कर रहे हू तो मैं क्या अंशर्रूंगी I am leading up तो तुम क्या कर रहे हो What are you doing क्या हो गया Question हो गया इसी तरीके से आपको लिखा है Annile is in school क्या लिखा है Annile is in school तो आपको उसका क्या बनाना है 종el को हटाके कोशन लगाना है कौन सब्षंद लगाएंगे हम यहाँ पर जगया के बारे में पूछने न पर न कहा है school में तो जगया के बारे में पूछन-το question क्या बनेगा इसका where is अनलstridal क्या question बनेगा बच्छो बीयरर एस अनलstrnal students應該 in school को हटा कर कोशन वर्ड को एड करना है तो कौन से कोशन वर्ड को एड करेंगे वेर तो क्या बनेगा इसका फूशन वेर एस अनिल next I am in school too मतलब मैं भी school में ही हूँ तेखे next Anil is sitting in the left row Anil कहां बैठा हुआ है left row में तो आपको इसका question कैसे बनाएंगे Anil कौन सी रो में बैठा हुआ है Anil कौन सी रो में बैठ रहा है sitting ना बैठ रहा है तो इसका question कैसे बनाएंगे in which row is he sitting in which row is he sitting अब आपको बार-बार Anil लिखने की जववत नहीं है आप Anil के place पर he भी लिख सकते है तो क्या बने का इसका question in which row is he sitting या फिर आप ऐसे भी लिख सकते है which row is he sitting in इन आप बार में लगा दीजे तो क्या है कौनसी रो में Anil बैठा हुआ है तो उसका अंसर आ गया Anil is sitting in the left row ओके अब देखें क्या है he is reading a book अब आपको reading a book पर question बनाना है कैसे बनाएंगे देखें reading a book तो इसके लिए आम कौनसा question बाट इस्तमाल करेंगे what what is he doing वह क्या कर रहा है वह किताब पर रहा है मतलब आपको यह answers दिये हैं and you have to make the question ओके तो इसका question क्या बनेगा what is he doing understood next Anil's friend is sitting in the second row अब इसका भी second row पूचा है तो इसका भी आप वैसे ही question बना देंगे कैसे बनाएंगे कैसे बनाएंगे कि in which row is in which row is Anil's friend sitting Anil का friend कौनसी row में बैठा हुआ है in which row is Anil's friend sitting ठीके या फिर आप ऐसे भी बना सकते हैं इसका वैर इस Anil's friend sitting वैर इस Anil's friend sitting और इस उपर वाली लाइंगा भी है मैं ऐसे बना सकते हैं वैर इस Anil's sitting ओके आई बास समय में तो आप दोनों में से किसे वैसा भी आप लिख सकते हैं नेक्स्ट देखिए ही इस शापनिंग इस पैंसल वैं अपनी पैंसल शाप कर रहा है तो वैं अपनी पैंसल शाप कर रहा है कौन अनिल का दोस्त तो हम कैसे पूचेंगे What is His friend doing कैसे पूचेंगे What is his friend doing ओके Next The teacher is writing on the blackboard अब हाँ पर कुछ teacher हटाके के लगाना है Question word तो teacher एक person है तो person के लिए हम क्या लग़ी उस करते हैं Who परसन के लिए क्या उस करते हैं Who तो हम कैसे बनाएंगे Who is writing on the blackboard Who is writing on the blackboard Okay Next Children are writing in their copybooks अब आपको writing को हटाके किसको आपको Means इस वाले में आपको कुछ नहीं करना है Children are writing in their copybooks इसका आपको नहीं बनाना है क्योंकि इसमें आप भी देख रहे हैं कोई भी बड़ इटालिक में नहीं लिखा हुआ है क्या है कोईषन वर्ड़ का इसमेल करें ना कोईषन सेंटेंसेंसें तो हम यहाँ पे कुछन वर्ड बनाएंगे ओके अब आपको एक बार बता देरी हूं कि आपको कौन-कौन सी लाएंगे कोईषन बनाने हैं फर्स्ट यह है, सेकंड यह, थर्ड, फोर्थ, फिर्थ, सेक्स्थ, और लास्ट वन सेट्थ ठीक है, और आपको इन 7 lines के, इन 7 sentences को किसमें जेंच करना हैं, इनके आपको questions बनाने हैं आपको सिखाए कैसे बनाने हैं, सब सिखाए हैं, अब आपको अच्छे से देखनी हैं, पूरी वीडियो समझनी हैं और इस question को अपनी English की notebook में करना है अब next class में मिलते हैं बच्चों, till then, take care, bye bye